मौक के बाद डियक्टिवेट हो सकेगा अधार किसी व्यक्ति की मौक के बाद उसका अधार का डियक्टिवेट किया जा सकेगा यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथोरिटी आफ इंडिया और रजिस्टरोल जनरल आफ इंडिया इसके लिए एक मेकेनिजम बनाने और उसे शुरू करने का काम कर रहे हैं इसके इलावा सरकार पूरे देश में बर्थ सर्टिफिकेट साथ ही अधार नमबर अलाट करने की योजना पर भी काम कर रही है अभी 20 राज्य में इस सिस्टम को लागू कर चुकी है इसमें 5 साल तक के बच्चों का कोई बायोमेट्रिक नहीं लिया जाता है उनके माता-पिता की जानकारियों के अधार पर जारी कर दिया जाता है बच्चों के 5 और 15 साल के होने पर बायोमेट्रिक लिया जाता है जिसमें 10 उंगलियां और चहरी की तस्वीर होगी ऐसी ही और जानकरियों के लिए हमारे वेल मीडिया सानल को सब्सक्राइब करें और फोलो करें अगर किसी विश्य के बारे में संखेब में जाना चाती हैं तो हमें कमेंट करें देने बाद